नमस्कार दोस्तों मैं अभी CST स्टेशन के पास में खड़ा हूँ और मैं एक और जोल के बारे में बात करना चाहता हूँ आपसे हमने देखा है आर्किटेक्ट्स ने सर्टिफाई किया है बेलमोंडो में और यू कफ परेड में की कारपेट एरिया का जबरदस शॉटेज है बेलमोंडो में एक फ्लाट ही एक छोटा सा फलाट मेजर किया गया जहाँ पर 12 टके का 12 परसेंट शॉटेज है और बड़े फ्लाटस में उससे ज्यादा है मैंने मेजर नहीं किया है और लेकिन मैं जानता हूँ वीसी इसके बारे में कि बहुत बड़े-बड़े shortages है Similarly, न्यू कफ परेड में शिल्पि थार्ड के flats measure हुए तो पता चला कि एक में 27 टके का carpet area shortage है दूसरे में 30 टके का carpet shortage है इतने बड़े carpet shortage के बावजूर ऐसे flats को loan finance कैसे मिलता है ये सवाल कोई करने रहा है तो मैं बताता loans पास करने में banks की भी मिली भगत है लोड़ा के साथ और ये कैसे see banks जब loans approve करते हैं home loans या फिर project loans भी अगर होते हैं तो project loans जब वो approve करते हैं तो उनका security क्या होता है उनका security होता है लोधा का flat लोधा के यानि the property जिसकी value है अब वो property की value किस के उपर आधारी था carpet area क्योंकि consumer carpet area के लिए पैसे दे रहा है agreement बन रहा है per square foot carpet area अब अब अगर carpet area कम है तो इसका मतलब कि उसकी value 30% से depreciate हो जाएगी for the sake of the valuation of the bank तो फिर ये कैसे हो रहा है कि लोधा इतना बड़ा carpet area का scam कर रहा है लेकिन banks loan pass करते हैं वो इसलिए क्योंकि लोधा is such a big customer of the banks कि लोधा dictates terms to the banks जिस तरह से आपको carpet area measure नहीं करने देता है वैसे ही लोधा bank को भी carpet area नहीं measure करने देता है और independently verify नहीं करने देता है कि कौन से slab पर building का actual यह है यानि कौन से stage पर है वो verify नहीं करने देता है banks का एक approved project finance का form होता है अब वो form mostly यानि normal जो builders रहते हैं उनको form भरना पड़ता है bank का form लेकिन यहाँ पर बात उल्टी हो जाती है यहाँ पर APF का जो form है वो लोधा बनाता है और bank उसे fill up करती है अब जाहिर है कि उसी इसके form में वो इस तरह के clauses लिख देता है कि उनको measure करने की जरूरत नहीं है और वो wave कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि we will take your word for it आप जो कहते हो carpet area है वो ही carpet area है ऐसे हम समझ के चलते हैं इस तरह के wordings आ जाते हैं अब इसके कारण banks are not doing their oversight which means वो जब loan दे रहे हैं तो वो RBI के norms के तहत loans नहीं दे रहे हैं they are not giving loans according to RBI norms वो मनमानी कर रहे हैं और वो risk भी ले रहे हैं इस तरह से लेकिन वो risk क्यों लेते हैं banks इसलिए इस टाइप के risk लेते हैं क्योंकि Lodha उनको bulk business देता है और उनके साथ भी दादागिरी करता है अगर कोई bank कहती है कि हम आपका APF form नहीं भरेंगे और आप हमारा APF form भरो तो Lodha कहेगा कि मैं आपके bank को recommendी नहीं करूँगा मैं अपने client से कह दूँगा कि ये bank में मत जाओ तो इस तरह से एकट bank है जो Lodha के black list में है मैं उसका नाम नहीं बताना चाहता हूँ लेकिन एक leading private bank है और उल्टे side में दूसरे banks हैं जो जहां पे वो भी private bank है मैं उसके पंगे में नहीं पढ़ना जा रहा हूँ जो बहुत ही Lodha का business कर रहा है leading housing finance bank है आप इशारा से समझ जाईए कि सबसे leading finance housing finance company कौन सा था जो bank बन चुका है उसने ऐसा malpractice किया शुरू किया है कि बाकी के bank सिर्फ follow करते हैं चलिए नाम भी बता देता हूँ HDFC bank HDFC bank में they have got the bulk of the loans housing loans home loans of Loda उन लोगों ने इसके साथ मिली भगत किया है और उसे protect कर रहे हैं वो जानते हैं कि carpet area में shortage है लेकिन वो नजर अंदास करते हैं दूसरी बात banks जैसे जैसे slab आगे बढ़ता है construction का वैसे they are supposed to release the home loans लेकिन लोड़ा उससे आगे निकल जाता है वो slab बनाने के साथ में loan release या loan installment का release नहीं लेता है वो क्या करता है कि उसका जो machine बना रहा है वो crane जो है वो crane जिस चीज पर खड़ा है उसको core कहते है वो core जहां पर पहुँचता है वो कहता है कि यह मेरा slab हो गया जाने कि आप समझो तीन माले बनाए है लेकिन दसमें माले पर core पहुँच गया है slab तीन ही माले पर पहुँचा है लेकिन वो लेगा he will take the disbersal of 10th floor तो इसका फाइदा क्या होता है उसको project finance काफी आगे से मिल जाता है he gets project finance much before the actual disbersal date यानि कि वो उस project finance का interest को enjoy करता है और and this is at the cost of the customer तो यह एक जो banking का banking industry के साथ में मिली भगत जो है इसके बारे में मैं फिलाल पोल खोल रहा हूं कुछ लोग मुझे documents भी देने वाले है मैं आप से भी कहता हूं अगर आप banker है अगर आप banking industry के insider है please reach out to me and help me with documents where you can help me with you know whatever documents you have but I know this is the case मैं यकीनन कह रहा हूं कि यह ऐसे ही हो रहा है और अगर यह गलत है तो कोई defamation file करे मेरे उपकर thank you